नमस्कार, मैं हूं अजय यादव और आप देख रहे हैं next nine sports. स्वागत करता हूं आप सभी का हमारी आज के इस बेहद खास अपडेट में। yuvraj singh एक ऐसे खिलाड़ी जो कि साल दो हज़ार ग्यारह के वर्ल्ड कप में अलग ही निखर कर सामने आ रहे थे। उस वर्ल्ड कप में अपनी जी जान yuvraj singh ने लगाई थी और इस बार यानी कि अगर साल दो हज़ार उन्नीस की बात की जाए और वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस की बात करें, विश्व कप की बात करें, तो भाई इसमें yuvraj singh का नाम नहीं है। पंद्रह खिलाड़ियों का ऐलान किया गया था बीती पंद्रह अप्रैल को। पंद्रह अप्रैल को जहां भारतीय टीम का चयन था, तो वहीं चयनकर्ताओं ने इस बार yuvraj singh को मौका नहीं दिया है भारतीय टीम में वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस के लिए। ये तो बात रही कि कैसे युवराज का वर्ल्ड कप सपना तो टूट सा ही गया अभी तक लगभग। हालांकि कहा जा रहा है कि कुछ खिलाड़ी आ सकते हैं भारतीय क्रिकेट टीम में, तो उम्मीदें अभी बरकरार हैं, लेकिन इसी बीच yuvraj singh का जहां नाम नहीं है अभी तक वर्ल्ड कप में, जहां वर्ल्ड कप में वो नहीं खेलने वाले हैं, तो वहीं अब ऐसा लग रहा है कि ipl से भी उनको बाहर ही रखा जा रहा है। दरअसल आज के मैच की अगर बात की जाए तो दो शानदार टीमों के बीच आज मैच होने वाला है। एम एस धोनी की कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम और साथ ही mumbai indians की कप्तानी में रोहित शर्मा की टीम। जी हां, ये दोनों टीमें हैं जो कि आज आपस में भिड़ने वाली हैं। इसके अलावा आपको सबसे पहले बता देते हैं कि इन टीमों का टीमों में कौन कौन से खिलाड़ी हैं। सबसे पहले बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की, जहां Shane Watson, Plessis, Suresh Raina, Ambati Rayudu, Kedar Jadhav, Mahendra Singh Dhoni जो कि कप्तानी कर रहे हैं, ड्वेन ब्रावो, रविंद्र जडेजा, दीपक चहर, हरभजन सिंह और इमरान ताहिर। ये वो खिलाड़ी हैं जो कि आज चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलेंगे mumbai indians के खिलाफ। अब बात कर लेते हैं mumbai indians की क्या टीम है, mumbai indians में कौन कौन से खिलाड़ी हैं। Rohit Sharma, Quinton Bentinck, Surya Kumar Yadav, Krunal Pandya, Hardik Pandya, Kieron Pollard, Mayank, Rahul Chahar, Jasprit Bumrah और लसित मलिंगा। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि mumbai indians की टीम में कहीं युवराज का नाम आएगा, तो अभी तक जो खबरें आ रही हैं, जो प्लेइंग इलेवन का ऐलान किया गया है, जो ग्यारह खिलाड़ी आज खेलने वाले हैं, उनमें कहीं भी युवराज का नाम mumbai indians की तरफ से अभी तक तो सामने नहीं आ रहा है। यानी कि युवराज का जहां विश्व कप का सपना तो धरा का धरा रह गया, जहां विश्व कप में इस बार उनकी जो है आने की गुंजाइश कम ही लगाई जा रही है। हालांकि टीम ऐलान के बाद तो वैसे भी गुंजाइश कम ही है, लेकिन इसी बीच mumbai indians भी अब उनको ipl में खेलने का मौका नहीं दिया जा रहा है। अभी किसकी वो मर्जी की वजह से नहीं दिया जा रहा है ये तो पता नहीं, लेकिन आज भी नहीं खेलने वाले हैं युवराज mumbai indians की तरफ से। इसके अलावा आपको ये भी बताना चाहेंगे कि हाल ही में युवराज के इंस्टाग्राम अकाउंट पर अगर नजर डाली जाए तो युवराज जो हैं उन्होंने दो स्टोरीज पोस्ट की हैं। yuvraj singh द्वारा जो दो स्टोरी पोस्ट की गई हैं उन दोनों स्टोरी में yuvraj singh जो हैं प्रैक्टिस करते हुए नजर आ रहे हैं। mumbai indians की उन्होंने टी शर्ट पहनी हुई है, mumbai indians की उन्होंने ड्रेस पहनी हुई है, mumbai indians के उन्होंने कपड़े पहने हुए हैं और वो लगातार ही बैट लेकर जहां बॉल को इधर उधर मार रहे हैं। तो वहीं ऐसा लग रहा है कि yuvraj singh प्रैक्टिस जरूर कर रहे हैं, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि अभी तक जो टीम का ऐलान हुआ है, आज जो mumbai indians की टीम खेलने वाली है चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ, उसमें yuvraj singh का नाम नहीं है। तो वहीं बड़ा सवाल अब ये उठ रहा है कि क्या विश्व कप के अलावा युवराज को कहीं और भी खेलने का मौका नहीं मिलेगा। ipl दो हज़ार उन्नीस पर सभी की काफी ज्यादा नजर है। यूं तो भारत का त्योहार कहा जाता है ipl और उसी त्योहार में अब युवराज को हिस्सा नहीं लिया जा रहा है, ये भी बड़ी बात है। लेकिन इसी बीच बात कर लेते हैं अब चेन्नई सुपर किंग्स और mumbai indians के बीच ये जो घमासान होने वाला है। जाहिर सी बात है जो आपस में ये खिलाड़ी भिड़ने वाले हैं, ये काफी दिलचस्प मैच होगा, मनोरंजक मैच होगा और शायद इस मैच से आप अपनी निगाहें भी ना हटा पाए। अगर धोनी की बात की जाए तो धोनी की बैटिंग अभी हाल ही में ताबड़तोड़ देखी गई थी जब हार गई थी चेन्नई सुपर किंग्स उस मैच में, लेकिन आखिरी ओवर जो था वो काफी ज्यादा शानदार दिखाई दे रहा था, जो कि मैच था उनका, जी हाँ मैच था उनका आर सी बी के खिलाफ। लेकिन इसी इसी बीच जहां देखा गया था इस बार, तो वहीं अब देखना होगा कि महेंद्र सिंह धोनी तो कैसा प्रदर्शन करते हैं, बाकी खिलाड़ी कैसा प्रदर्शन करते हैं, और सबसे बड़ी बात रहेगी कि आखिरकार चेन्नई सुपर किंग्स जो कि पूरे तरीके से अभी तक फॉर्म में नजर आ रही है ipl दो हज़ार उन्नीस में, और mumbai indians भी ठीक-ठाक कर रही है, लेकिन अब देखते हैं कि ये जो घमासान है आज होने वाला है इसमें किसकी जीत होती है। और बड़ी खबर थी कि युवराज इस बार भी टीम में नहीं है। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल next nine sports के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।